हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Amplitude Studies 2.0 में। देखिए, आज के वीडियो में हम ये chemistry की नेक्स्ट क्लास है और इसमें हम देखेंगे कि कक्ष एवं कक्षकों के आधुनिक विचार, modern concepts of orbit and orbitals. तो इसमें ये देखिए, मेनली बेसिकली हमें इसमें orbitals पढ़ना है क्योंकि sommerfield ने ये कंसेप्ट दिया था और sommerfield की थ्योरी हमारे पास है नहीं, केवल orbitals के बारे में बताया गया है। जो बच्चे ट्वेल्थ करके आए हैं polytechnic में वो sommerfield की थ्योरी जानते होंगे, उन्होंने chemistry में पढ़ा होगा, लेकिन यहाँ पर जो है वो हमें शॉर्ट में केवल कक्षकों के बारे में ही पढ़ना है। तो देखिए, परमाणु के अंदर इलेक्ट्रॉन ऊर्जा कई स्तरों में विभाजित रहती है, जिन्हें ऊर्जा उपस्तर अथवा उपकोष कहते हैं। इन उपकोषों को एस, पी, डी और एफ अक्षरों से व्यक्त किया जाता है। पहले कोश में के में केवल एक उपकोष होता है जिसे वन एस से प्रदर्शित करते हैं, और दूसरे कोश एल में दो उपकोष होते हैं जिसे टू एन, टू एस और टू पी से व्यक्त किया जाता है। ये एन इक्वल टू वन हुआ जाकर के, और ये एल कोश जो है एन इक्वल टू टू के करस्पॉन्डिंग होता है। वन गलत लिख दिया यहाँ पे। और दो उपकोष होते हैं जिसमें टू एस और टू पी। अब देखिए, टू पी में भी अगर हम पी की बात करें तो पी के अंदर भी तीन हिस्से होते हैं, P X, P Y, P Z, और ये हिस्से जो हैं वो orbitals कहलाते हैं। ठीक है ना, कंबाइन मिला करके ये उपकोष है, subshell है, लेकिन उसके अंदर भी तीन हिस्से अगर हम अलग-अलग देखें तो ये orbitals हैं। तो हमें orbitals के बारे में ही पढ़ना है कि एस orbital, पी orbital और इस तरह से ये किस किस तरह से होते हैं। तो देखिए, कक्षकों में मेनली जो है वो चार प्रकार के होते हैं, एस पी डी एफ जानते ही हैं आप। एस orbital के बारे में अगर हम पढ़ें तो एस orbital में क्या होता है, एक एस कक्षक से मिलकर बनी होती है एस उपकोष। एस subshell में एक ही कक्षक एस ही होता है, ठीक है ना, मतलब वही जो है यही आपका subshell भी है और इसके अंदर खुद यही जो है अकेला बैठा हुआ है, यही आपका orbital भी होता है, जिसका आकार गोलाकार होता है और इसमें अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो होती है। हर orbital में याद रखिए दो ही इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम हो सकते हैं, लेकिन उपकोष में ज़्यादा हो सकते हैं क्योंकि उपकोष में जो है कई सारे कक्षक हो सकते हैं। हालांकि एस उपकोष में एक ही एस कक्षक होता है, लेकिन पी की बात करें तो यहाँ पर हमारे पास तीन orbitals होते हैं, P X, P Y, P Z. तो दो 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 सब में भर सकते हैं, तो यानी कि छः मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन जो हैं वो पी subshell में आ सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसका डायग्राम बनाया हुआ है, एक्स वाई ए जेड, और ये सर्कल है, सर्कल नहीं है ये एक्स वाई जेड बना दिया, इसका मतलब ये थ्री डी में गोला है एक, और इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे एक सिंगल बॉक्स से, और इसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन हमने इस तरह और इस तरह से भरा भर दिए हैं। एक्चुअली एक orbital के अंदर जो दो इलेक्ट्रॉन होते हैं उनके स्पिन जो होते हैं वो अपोजिट होते हैं, एक का क्लॉकवाइज होता है और एक का मतलब एंटी क्लॉकवाइज और एक का क्लॉकवाइज होता है, तो इसीलिए इनको उल्टे सुलटे इस तरह के एरो से रिप्रेजेंट कर दिया जाता है।
इसके बाद बात करते हैं पी orbital की। तो पी उपकोष में, पी उपकोष जो है केवल तीन पी कक्षकों से मिलकर बना होता है, ठीक है ना। तो इसमें जो है वो तीन पी कक्षक होते हैं और उनके नाम पी एक्स, पी वाई व पी जेड होते हैं और इनके वैल्यू को रिप्रेजेंट करने का तरीका प्लस वन माइनस जीरो और माइनस वन होता है। ये जब हम क्वांटम नंबर्स पढ़ेंगे तो उसमें ज़्यादा समझ में आएगा आपको। तथा इसका आकार डमरू या dumbbell के आकार का होता है, इस तरह से ये इसका आकार होता है। ये X axis, Y axis, Z axis हो गई। प्रत्येक पी कक्षक में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो हो सकती है। तो पी उपकोष की बात करें अगर हम तो P X, P Y, P Z तीन orbitals हैं, plus one, zero, minus one, और हर एक में दो दो इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम रह सकते हैं। तो इसलिए जो है वो आपका ये इस तरह से पी उपकोष बनता है। अब देखिए एक डायग्राम तो ये बना दिया है कि इस dumbbell का shape जो है एक्स के अलोंग है। एक डायग्राम आप और बना सकते हैं कि वाई एक्सिस ये है तो वाई के अलोंग dumbbell बना दीजिए एक, और एक डायग्राम और बना सकते हैं एक्स वाई और जेड है तो जेड के अलोंग dumbbell ये इस तरह से बना दीजिए। तो ये पी एक्स हो गया जाकर के, ये पी वाई हो गया, ये पी जेड हो गया। तो आपके पास समय है नहीं है तो एक ही बना दीजिए डायग्राम, समय है पेपर में तो आप तीनों डायग्राम बनाइए, नोट्स में भी आप तीनों ही बनाइए, यहाँ पर एक बना रखा है लेकिन आप तीनों बनाइए, ठीक है। इसके बाद डी orbital की बात करते हैं तो डी orbital में जो है वो ये डी उपकोष जो होता है वो पाँच डी कक्षकों से मिलकर बना होता है, जिन्हें क्रमशः D X Y, D Y Z, D Z X, D X square minus Y square व डी जेड स्क्वायर से प्रदर्शित करते हैं। एक्चुअली हमारे पास एस और पी के ही शेप्स हैं सिलेबस में, डी और एफ के नहीं है, तो आप डी में बस इतना मान लीजिए कि डी subshell में पाँच डी orbitals होते हैं और उनके नाम जो है वो ये ध्यान रखिएगा। इनके मान क्रमशः प्लस दो से माइनस दो तक होते हैं। इनका आकार द्वि dumbbell आकार होता है। प्रत्येक डी कक्षक में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो होती है। डी उपकोष के अंदर देखिए पाँच डी orbitals हो गए। इनके नम सिस्टम, इनके जो सिंबल हैं वो plus two minus plus one zero minus one plus two ऐसे करके प्लस वन है ये है और प्लस टू ये है, और दो दो इलेक्ट्रॉन हर एक में रह सकते हैं, यानी कि टोटल इलेक्ट्रॉन दस हैं जो इसके अंदर एकोमोडेट हो सकते हैं। इसके बाद देखिए एफ orbital होता है, उसके बारे में भी लिखा जा सकता था, हालाँकि नहीं लिखा है, लिखना चाहिए। इसमें मैं बता देता हूँ, आप लोग लिख लीजिएगा। एफ जो उपकोष होता है, ठीक है ना, एफ उपकोष में जो है वो सात orbitals होते हैं, सात जो है वो कक्षक हो सकते हैं, कक्षक होते हैं, और हर एक में दो दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, यानी कि मैक्सिमम मिला के फिर चौदह इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। अब सात के हिसाब से अगर नंबर ये रखेंगे आप तो देखिए पाँच तो यहीं, एक एक और बढ़ा देना उसमें, ठीक है ना, तो ये इसमें प्लस थ्री और माइनस थ्री ये, ये वाला हो जाएगा और दो दो इलेक्ट्रॉन और हो जाएँगे, तो इस तरह से उसके लिए आप लिख सकते हैं। तो वो लिख लीजिएगा, पेपर में अगर आएँगे तो आपको चारों लिखने होंगे। shape आप दो की याद रखिएगा बस, एस और पी की।
तो इस तरह से ये orbital का कॉन्सेप्ट हमारा जो है वो खत्म होता है, subshell और और उपकोश और orbitals. तो एक सबसे ऊपर कोश है, कोश के अंदर घुसेंगे तो subshell मिलते हैं और subshell के अंदर फिर orbitals मिलते हैं। उन orbitals के अंदर इलेक्ट्रॉन रखे होते हैं। ये पूरी सिस्टम जो है हमें नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे जब हम क्वांटम नंबर्स पढ़ेंगे, अगला या उससे अगला वीडियो। तो मुझे उम्मीद है कि आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा कक्षकों के बारे में। और ये क्वेश्चन भी आपका दो नंबर में या पाँच नंबर में आ सकता है, तो आपको ये लिखना पड़ेगा, बनाने पड़ेंगे डायग्राम। वीडियो पसंद आए लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं आपसे ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।